नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
10 अप्रैल से 18 प्लस वाले को लगेगी वैक्सीन की बूस्टर डोज। कोरोना के नए वेरिएंट के खतरे को देखते हुए केंद्र सरकार ने वैक्सीनेशन को लेकर शुक्रवार को बड़ा फैसला लिया है। सरकार की ओर से कोरोना वैक्सीन की दोनों खुराक लगाने के बाद अब बूस्टर डोज को लेकर ऐलान किया गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि 10 अप्रैल से 18 साल से अधिक उम्र के सभी वयस्क प्राइवेट वैक्सीनेशन सेंटरों पर कोरोना वैक्सीन का बूस्टर डोज लगवा सकते हैं। सरकार की तरफ से जानकारी दी गई है कि 10 अप्रैल से देश के हर वयस्क नागरिक को कोरोना वैक्सीन की बूस्टर लगवा सकेगा। जिन लोगों की आयु 18 साल से अधिक है और दूसरी खुराक लिए हुए 9 महीना से ज़्यादा का वक्त बीत गया है, वे प्रिकॉशन डोज ले सकते हैं। यह सुविधा निजी वैक्सीनेशन सेंटर पर उपलब्ध होगी। मौसम विभाग के अनुसार शुक्रवार को उमस भरी गर्मी के बीच उत्तर पूर्वी भाग में लू की स्थिति रही। मेदिनीनगर में सबसे गर्म रहा। यहाँ का तापमान 43.2 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। हालांकि गिरिडीह में अधिकतम तापमान सामान्य से 6 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा रहा। Ranchi समेत राज्य के 7 जिलों में अधिकतम तापमान 38 डिग्री के पार रहा। बता दें, गढ़वा में 41.4, देवघर में 41.3, गिरिडीह में 40.6, चाईबासा में 40.4, जमशेदपुर में 40.5 और गोड्डा में 40 डिग्री सेल्सियस रहा। इसके अलावा बोकारो थर्मल में 39.5 और राजधानी Ranchi में अधिकतम तापमान 38.7 रहा। पत्थर खदान का पट्टा लिए जाने पर सीएम Hemant को हाई कोर्ट का नोटिस। खान मंत्री रहते हुए पत्थर खदान का पट्टा लीज पर लिए जाने पर सीएम Hemant सोरेन को Jharkhand हाई कोर्ट ने नोटिस जारी किया है। इस मामले में अदालत ने राज्य सरकार से जवाब भी मांगा है। चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद ने शिवशंकर शर्मा की याचिका पर सुनवाई करते हुए नोटिस जारी किया। शुक्रवार को इस जनहित याचिका पर सुनवाई के दौरान प्रार्थी के अधिवक्ता राजीव कुमार ने अदालत को बताया कि उनके मुवक्किल को याचिका दायर करने पर Ranchi के उपायुक्त ने धमकी भी दी है। अदालत ने इस मामले में भी राज्य सरकार को 2 सप्ताह में जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया। राज्यपाल के सामने गोल्ड मेडलिस्ट छात्रों ने डिग्री और मेडल लेने से किया इनकार। Jharkhand के चाईबासा में राज्यपाल रमेश बैस के कार्यक्रम में तब अजीबोगरीब स्थिति पैदा हो गई जब गोल्ड मेडलिस्ट छात्रा ने डिग्री और मेडल लेने से इनकार कर दिया, जिसके बाद छात्रा को पुलिस ने हिरासत में ले लिया और महिला थाना ले जाया गया। छात्रा सोनी सेन गुप्ता का कहना था कि सभी छात्र छात्राओं को सम्मानित किया जाना था, लेकिन यूनिवर्सिटी ने सिर्फ पीएचडी और पीजी के गोल्ड मेडलिस्ट को ही सम्मानित करने का फैसला लिया, जो गलत है, इसलिए उसने विरोध के रूप में अपनी डिग्री और मेडल नहीं लिया।
आस्था, परंपरा, संस्कृति पर हमला कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, अर्जुन मुंडा। मंगलवारी जुलूस और उसके बाद बुधवार को हुए पथराव की घटना को लेकर उत्पन्न स्थिति को देखते हुए जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा शुक्रवार शाम खूंटी पहुंचे। स्थानीय नगर भवन में रामनवमी महासमिति सहित विभिन्न अखाड़े वालों और विहिप बजरंग दल सहित अन्य हिंदूवादी संगठनों की सभा को उन्होंने संबोधित किया और उपस्थित युवाओं में त्यौहार को लेकर उत्साह का संचार कर दिया। बता दें, अर्जुन मुंडा ने कहा कि हमारी आस्था, परंपरा, संस्कृति पर हमला कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। शहर में घटित अप्रिय घटना पर प्रशासन ने दो टूक बात करूंगा और पूरे स्वाभिमान के साथ इसका समाधान निकाला जाएगा। गिरिडीह के देवरी में कोरोना वैक्सीन लेने के बाद नाबालिग की मौत। गिरिडीह जिला अंतर्गत देवरी थाना क्षेत्र के मंडरो निवासी कैलाश कुमार महतो के 13 वर्षीय पुत्र आदित्य कुमार की मौत से परिजन हताश हैं। बताया गया कि कोरोना वैक्सीन लेने के बाद आदित्य की मौत संदिग्ध स्थितियों में हो गई। घटना के बाद से गांव में मातम पसरा हुआ है। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। परिजनों ने बच्चों की मौत कोविड का टीका लेने के बाद रिएक्शन से होने का आरोप लगाते हुए उच्च स्तरीय जांच की मांग की। वहीं इस मामले में जांच कमेटी गठित इसकी जांच की जा रही है। Jharkhand में +2 शिक्षक नियुक्ति नियमावली में संशोधन, 75% सीटों पर सीधी नियुक्ति। Jharkhand के हाई स्कूलों के शिक्षकों को +2 स्कूलों की नियुक्ति प्रक्रिया में अब 25% पदों पर ही आरक्षण मिलेगा। +2 स्कूलों में 75% पदों पर सीधी नियुक्ति होगी। अगर हाई स्कूल के शिक्षक से आरक्षित 25% पद नहीं भरते हैं तो सीधी नियुक्ति के माध्यम से इन पदों को भरा जाएगा। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के सचिव राजेश कुमार शर्मा ने गुरुवार को Jharkhand +2 विद्यालय शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मचारी नियुक्ति व सेवा शर्त नियमावली 2022 की अधिसूचना जारी कर दी है। मांडर विधायक बंधु तिर्की की विधायकी खत्म। Ranchi के मांडर विधानसभा सीट से विधायक बंधु तिर्की की विधायकी खत्म हो गई है। इस संबंध में Jharkhand विधानसभा सचिवालय ने अधिसूचना जारी कर दी है। बता दें, श्री तिर्की पर आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने के मामले में सीबीआई की स्पेशल कोर्ट ने गत 28 मार्च 2022 को दोषी बताते हुए 3 साल की सजा और 3 लाख रुपए का जुर्माना लगाया था। श्री तिर्की की सदस्यता खत्म करने के लिए स्पीकर रविंद्रनाथ महतो की मंजूरी पहले ही मिल गई थी। शुक्रवार को Jharkhand विधानसभा के प्रभारी सचिव सैयद जावेद की ओर से जारी अधिसूचना में कहा गया है कि सीबीआई की स्पेशल कोर्ट ने बंधु तिर्की को दोष सिद्ध करार देने पर जनप्रतिनिधित्व नियम 1951 की धारा 8 तथा संविधान के अनुच्छेद 191 AE के प्रावधान के तहत 28 मार्च 2022 के प्रभाव से Jharkhand विधानसभा की सदस्यता खत्म की जाती है।
Jharkhand में 12वीं पास युवा कौशल प्रशिक्षण से सपनों को दे रहे नई उड़ान। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की पहल के बाद श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग तथा HCL के बीच हुए MOU का रिजल्ट महज 4 माह के अंदर ही नजर आने लगा है। प्लेसमेंट लिंक्ड स्किल ट्रेनिंग कार्यक्रम के जरिए राज्य के युवा प्रशिक्षण एवं रोजगार उपलब्ध कराने की योजना से लाभान्वित होने लगे हैं। बता दें, प्रथम चरण में राज्य के 220 युवा सरकार के रोजगार परक कार्यक्रम से जुड़कर IT sector में अपने सपनों को उड़ान दे रहे हैं। Jharkhand में कोरोना के 4 नए केस मिले हैं, जबकि 2 मरीज स्वस्थ हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 38 है। भारत में 1109 नए केस मिले हैं, जबकि 1213 मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या 27,434 है। नक्सली संगठन जेपीसी के सब जोनल कमांडर समेत 5 नक्सली गिरफ्तार। प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन जेपीसी के सब जोनल कमांडर समेत 5 नक्सलियों को हजारीबाग पुलिस और सीआरपीएफ 22 बटालियन के संयुक्त कार्रवाई में गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार उग्रवादियों के पास से भारी मात्रा में राइफल और गोली बरामद किया गया है। इस बात की जानकारी एसपी मनोज रतन चौथे ने पत्रकारों को दी। बता दें, जिला पुलिस और सीआरपीएफ की संयुक्त कार्रवाई में गिरफ्तार नक्सलियों में चतरा सदर थाना क्षेत्र के देवरिया गांव के सब जोनल कमांडर महेंद्र उर्फ नेताजी उर्फ ललनजी शामिल हैं। बीएसएफ के 371 नए जवानों का हजारीबाग में पासिंग आउट परेड संपन्न। हजारीबाग के मेरू स्थित रानी झांसी परेड ग्राउंड में सीमा सुरक्षा बल के 371 नौ आरक्षक का पासिंग आउट परेड हुआ। 9 आरक्षक बैच संख्या 154 एवं 155 में असम, केरला, तेलंगाना, जम्मू कश्मीर एवं पुडुचेरी के जवान शामिल हैं। बता दें, 44 सप्ताह के कठिन परिश्रम, लगन एवं साधना के बाद बुनियादी प्रशिक्षण पूर्व कर दीक्षांत परेड में शामिल हुए हैं। विधायक लोबिन ने कहा, शिबू सोरेन के कहने पर अपना सिर काट कर दे देंगे। हेमंत सोरेन से बगावत करने वाले झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने शुक्रवार को Ranchi में मीडिया से बात करते हुए कहा कि उनका आंदोलन जारी रहेगा, वह झुकने वाले नहीं हैं। लोबिन हेम्ब्रम के तेवर से साफ झलक रहा है कि वह अपने हथियार डालने के मूड में नहीं हैं। उन्होंने कहा कि 1932 के खतियान के आधार पर Jharkhand में स्थानीय नीति लागू करने की मांग को लेकर उनका आंदोलन जारी है और आगे भी जारी रहेगा। लोबिन हेम्ब्रम ने कहा कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपना भतीजा है, गलती करेगा तो मुझे डांटने का हक है। झामुमो विधायक ने यह भी कहा है कि अगर झामुमो सुप्रीमो शिबू सोरेन कहेंगे तो सिर काट कर दे देंगे। लोबिन हेम्ब्रम प्रेस वार्ता के दौरान झामुमो नेता स्टीफन मरांडी पर जमकर बरसे। उन्होंने कहा कि कितने घाट का पानी पी चुके हैं स्टीफन बताए। लोबिन हेम्ब्रम ने हेमंत सोरेन सरकार को नसीहत दी है कि राज्य में तुरंत शराबबंदी लागू करे।
रमजान में शाम 4 बजे के बाद मुस्लिम पुलिस कर्मियों की छुट्टी का आदेश वापस। मुस्लिम पुलिसकर्मियों के लिए शाम 4 बजे के बाद कार्यालय से छुट्टी का आदेश एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने वापस ले लिया है। एक दिन पहले राज्यपाल के आदेश पर सरकार के संयुक्त सचिव के आदेश का हवाला देकर मुस्लिम पुलिसकर्मियों को रमजान के दौरान शाम 4 बजे के बाद छुट्टी दिए जाने और शुक्रवार को नमाज के लिए 12 से 2 बजे तक की विशेष अनुमति का आदेश जारी किया गया था। इसे विलोपित करते हुए वापस ले लिया गया है। मालूम हो कि इससे पूर्व पुलिस विभाग द्वारा जारी आदेश में कहा गया था कि राज्यपाल के आदेश पर सरकार के संयुक्त सचिव के आदेशानुसार मुस्लिम पुलिसकर्मियों को रमजान के दौरान शाम 4 बजे के बाद छुट्टी मिल जाएगी। Jharkhand पंचायत चुनाव में 2 गाड़ियों का ही इस्तेमाल कर सकेंगे मुखिया प्रत्याशी। पंचायत चुनाव में मुखिया पद के प्रत्याशी अधिकतम 2 वाहनों का इस्तेमाल चुनाव प्रचार में कर सकेंगे। मतदान के दिन भी वे इतने ही वाहनों का उपयोग कर सकेंगे। वहीं ग्राम पंचायत के सदस्य के प्रत्याशियों को वाहन इस्तेमाल की अनुमति प्रचार के लिए नहीं दी जाएगी। राज्य निर्वाचन आयोग ने मई माह में होने वाले त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में विभिन्न पदों के प्रत्याशियों द्वारा इस्तेमाल में लाए जाने वाले अधिकतम वाहनों की संख्या तय कर दी है। शोभा यात्रा को लेकर शहर में बड़े इलाकों में वाहनों का प्रवेश बंद। राजधानी के प्रमुख मार्गों पर झांकी प्रतियोगिता व महारामनवमी और चैती दुर्गा पूजा के सामूहिक विसर्जन यात्रा को देखते हुए शनिवार को दोपहर 2 बजे से 10 अप्रैल की शाम 6 बजे तक वाहनों का प्रवेश बंद रहेगा। Ranchi ट्रैफिक एसपी कार्यालय से जारी निर्देश के मुताबिक शनिवार को दिन के 2 से 10 अप्रैल को सुबह 4 बजे तक रातू रोड के नागा बाबा खटाल, न्यू मार्केट चौक, शहीद चौक, सुभाष चौक, ग्वाला टोली, श्रद्धानंद रोड, गांधी चौक, अपर बाजार, महावीर चौक की ओर से आने वाले सभी 2-4 पहिया वाहनों का प्रवेश नहीं होगा। बच्चों को फिर से पढ़ाई में जोड़ने के लिए राष्ट्रीय सम्मेलन। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की पहल पर शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की ओर से 12 व 13 अप्रैल को होटल BNR Chanakya में राष्ट्रीय सम्मेलन होगा, ताकि अन्य राज्यों व लॉकडाउन के बाद बच्चों की पढ़ाई के लिए की गई पहल पर चर्चा हो सके और उन्हें समझा जा सके। शिक्षा क्षेत्र को और मजबूत करने में सहयोगात्मक प्रयास के लिए Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद और केयर इंडिया के बीच MOU पर हस्ताक्षर भी होगा। बता दें, सीएम के निर्देश के बाद स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग बच्चों में पढ़ाई को लेकर आई दूरी को पाटने के लिए कार्य कर रहा है। जनजातीय मंत्री अर्जुन मुंडा का भोक्ता समाज ने किया जोरदार स्वागत। केंद्रीय जनजातीय मंत्री अर्जुन मुंडा के शुक्रवार को Ranchi पहुंचने पर जोरदार स्वागत किया गया। खरवार भोक्ता समाज विकास संघ के द्वारा केंद्रीय जनजातीय मंत्री अर्जुन मुंडा तथा सांसद सुनील सिंह का Ranchi एयरपोर्ट पर जोरदार स्वागत हुआ।
भोक्ता समाज के लोगों ने संस्कृति टीम के साथ नाच गान करते हुए स्वागत किया है। उनके साथ दिल्ली से पूर्व विधायक जयप्रकाश सिंह भोक्ता, केंद्रीय अध्यक्ष सुदर्शन गंझू, सचिव जगन्नाथ सिंह भोक्ता, युवा अध्यक्ष उमेश सिंह भोक्ता Ranchi पहुंचे। हॉकी में Jharkhand ने चंडीगढ़ को 3-2 से हराया। भोपाल में चल रही 12वीं राष्ट्रीय सीनियर पुरुष हॉकी प्रतियोगिता में Jharkhand ने शुक्रवार को चंडीगढ़ को 3-2 से पराजित कर दिया है। Jharkhand के लिए नोएल टोपनो, अनुरोध भेगरा और मनोहर मुंडू ने एक-एक गोल किए। बता दें, पहले क्वार्टर में 1-0 से पिछड़ने के बाद Jharkhand का एक शानदार कमबैक किया और जीत हासिल की। लंबे अरसे बाद Jharkhand में सीनियर नेशनल में अपने से 7 रैंक ऊपर चंडीगढ़ को पराजित किया है। Jharkhand की टीम इससे पहले 2 मैच भी जीत चुकी है। 1932 खतियान जरूरी, विधायक लोबिन हेम्ब्रम। आदिवासी मूलवासी जन अधिकार मंच के द्वारा चुटिया स्थित राधा बल्लभ मंदिर में झामुमो के विधायक लोबिन हेम्ब्रम का भव्य स्वागत किया गया। उन्होंने एक उलगुलान और करने का आह्वान किया। उन्होंने अपने संकल्प में कहा कि झारखंडियों के अस्तित्व की रक्षा 1932 के खतियान के लागू होने से ही होगी। मैं 1932 के खतियान के लागू करने इस अभियान में निकल चुका हूं। देवघर में देश विदेश के 300 हड्डी रोग विशेषज्ञों का महाजुटान। Jharkhand आर्थोपेडिक एसोसिएशन का 14वां वार्षिक सम्मेलन शुक्रवार से शुरू हो गया है। 3 दिवसीय सम्मेलन का उद्घाटन मुख्य अतिथि देवघर एम्स के डायरेक्टर डॉक्टर सौरभ ने संयुक्त रूप से दीप प्रज्वलित कर किया। उद्घाटन सत्र को संबोधित करते हुए मुख्य अतिथि एम्स डायरेक्टर ने कहा कि देवघर जैसे शहर में आर्थोपेडिक डॉक्टरों का इतनी बड़ी संख्या में जुटान और 3 दिनों तक चलने वाले मंथन से नए यंगस्टर डॉक्टर को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। राहुल गांधी की याचिका पर हाई कोर्ट में 26 को सुनवाई। कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी की याचिका पर Jharkhand हाई कोर्ट में 26 अप्रैल को सुनवाई होगी। शुक्रवार को राहुल गांधी की ओर से अपना पक्ष रखने के लिए समय देने का आग्रह किया गया, जिसे जस्टिस SK Dwivedi की अदालत ने स्वीकार कर लिया। साथ ही सुनवाई के लिए 26 अप्रैल की तारीख निर्धारित की गई। अदालत ने राहुल गांधी को दी गई पूर्व में राहत अवधि भी 26 अप्रैल तक बढ़ा दी है। बता दें, राहुल गांधी पर मोदी नाम वालों के खिलाफ की गई अपमानजनक टिप्पणी करने के आरोप में Ranchi की निचली अदालत में अधिवक्ता प्रदीप मोदी ने शिकायतवाद दर्ज कराई है। Ranchi पुलिस ने अलर्ट मार्च निकाला। राजधानी में महारामनवमी और माहे रमजान पर सुरक्षा व्यवस्था को लेकर आमजन को सुकून से रहने और अवांछित तत्वों के लिए चेतावनी का संदेश देते हुए Ranchi पुलिस ने अलर्ट मार्च निकाला। Ranchi के एसएसपी सुरेंद्र झा के नेतृत्व में शुक्रवार को दिन में मोराबादी मैदान से निकले अलर्ट मार्च में शहरी क्षेत्र के सभी डीएसपी, सर्किल इंस्पेक्टर, थाना और ओपी के प्रभारी, PCR, tiger mobile, reserve party शामिल रही।
खाद्यान्न की आपूर्ति मात्रा की ऑनलाइन मॉनिटरिंग होगी। Jharkhand सरकार के खाद्य एवं आपूर्ति विभाग ने राशन वितरण व्यवस्था में पारदर्शिता लाने और उपभोक्ताओं को सुविधा मुहैया कराने के उद्देश्य से कई ऐप जारी किए हैं। ये ऐप कई तरह से पूरी सप्लाई चेन और विभाग से जुड़े लोगों के लिए लाभकारी है। शुक्रवार को राज्य सरकार के वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने विभागीय अधिकारियों के साथ JSFC भवन कडरू में मंथन किया। पिछले वित्तीय वर्ष की उपलब्धियों पर चर्चा की और नए वित्तीय वर्ष की कार्य योजना को बेहतर ढंग से कार्यान्वयन पर जोर दिया। बैठक में विभाग के सचिव हिमानी पांडे भी मौजूद थी। मातृ शिशु मृत्यु दर रोकने को माइक्रो प्लान बनाकर काम करने का निर्देश। बाल विवाह के रोकथाम, दो बच्चों के जन्म के बीच अंतर को बढ़ावा देने और परिवार नियोजन सेवाओं की गुणवत्ता में सुधार लाने के लिए समीक्षा बैठक की गई। NHM कार्यालय में अभियान निदेशक आदित्य कुमार आनंद की अध्यक्षता में हुई बैठक में उन्होंने परिवार नियोजन सेवाओं के प्रबंधन तथा बेंचमार्क के अनुरूप कार्य करते हुए ससमय लक्ष्य प्राप्त करने को कहा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.